तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक device care का जो ऑप्शन जो कि सैमसंग के हर मोबाइल में होता है, चाहे one U I two point zero, three point zero, two point five हो या वन पॉइंट ज़ीरो या कोई सा भी यू आई हो, तो हर उसमें ये मिलता है device care का ऑप्शन जो कि सेटिंग के अंदर जाके मिलता है। तो आज मैं आपको device care के कुछ ऐसे हिडन फीचर्स या बोल सकते हैं ऑल फीचर जो कि बहुत काम के होते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो आगे चलते हैं। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो बताया मैं आपको device care के ऑप्शन के बारे में बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको device care का ऑप्शन। जैसे ही आप device care का ऑप्शन खोलेंगे यहाँ पर आपको ऐसा दिखने वाला है। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको दिख रहा है कि अट्ठानवे परसेंट आपके मोबाइल की जो स्पेस है बिल्कुल फ्री है। और नीचे की तरफ आएंगे आपको नीचे पांच ऑप्शन मिल रहे हैं, battery, storage, memory, security and ultra data saving. यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर ऊपर की तरफ देखेंगे आपको एक टिप का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ टिप में जाएंगे तो आपको यहाँ दिखाएगा see your sleeping apps, about charging temperature and about battery life man. तो ये आपको यहाँ दिखने वाला है। बगल में आएंगे आपको यहाँ थ्री डॉट्स दिखेंगे। तो पहले मैं आपको ये वाले ऑप्शन बता देता हूँ। नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ बैटरी की तरफ आएंगे, जैसे ही बैटरी पे क्लिक करेंगे यहाँ आपको बता देगा कि आपकी बैटरी कितने घंटे और चलने वाली है। बैटरी यूजेस पे जाएंगे तो बता देगा कौन कौन सी ऐप ने आपका कितना बैटरी खाया और सात दिन का एवरेज भी आपको आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा। यहाँ देखिएगा कौन कौन सी कौन कौन ऐप ने आपकी कितनी कितनी बैटरी खाई है, यहाँ पर आपको सब दिख जाएगा। और नीचे की तरफ आएंगे पावर मोड, आप यहाँ चाहते हैं तो बैटरी ज़्यादा सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर मोड चेंज कर सकते हैं उसका। नीचे की तरफ आएंगे ऐप पावर मैनेजमेंट, तो आप यहाँ पर उस ऐप को सिलेक्ट कर सकते हैं कि जो ऐप ज़्यादा ऐप बैटरी खाती है वो बैकग्राउंड में वर्क नहीं करेगी, जिससे आपकी बैटरी सेव हो जाएगी। उसके लिए आपको करना पड़ेगा, यहाँ पर आएंगे नीचे की तरफ आपको यहाँ करना है स्लीपिंग ऐप्स में। यहाँ पर जाएंगे स्लीपिंग ऐप्स में क्लिक करने के बाद आप उस पर ऐप को क्लिक करना है और वो बैकग्राउंड में रन नहीं होंगी, जिससे वो आपका डेटा नहीं खाएंगी, जो कि मैंने यहाँ कर रखा है। ऐप्स ऑन माउंट, अगर आप जो ऐप चाहते हैं कि जो स्लीप में बंद ना हो चलती रहे तो यहाँ पर जाएंगे आप उसके लिए और वो एन कर देंगे तो वो वहाँ पर बैकग्राउंड में चलती रहेगी। तो ये तो हो गया बैटरी वाला ऑप्शन। और नीचे की तरफ चार्जिंग की तरफ आएंगे तो फास्ट चार्जिंग इनेबल यहाँ पर दिखा रहा होगा। उसकी तरफ बाहर आएंगे, नीचे बगल में स्टोरेज का ऑप्शन दिखेगा आपको। स्टोरेज में आएंगे तो पहले तो ऊपर बता देगा आपकी कितनी स्टोरेज खाली है। नीचे की तरफ आएंगे स्टोरेज बूस्टर में आपको यहाँ दिख जाएगा पर्टिकुलर सेगमेंट में कौन कौन सी चीज़ में आपकी कितनी बैटरी यूज़ है, कितनी ज़्यादा आपकी डेटा यूज़ है, मतलब बोल सकते हैं मोबाइल की आपकी मेमोरी यूज़ है। तो मेरी सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ऐप्स में टू पॉइंट वन फोर के, आप जिस पर क्लिक करेंगे उस सेगमेंट में तो वो चीज़ वहाँ खुल जाएगी। आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर उसको डिलीट भी कर सकते हैं। लाइक डॉक्यूमेंट्स में आएंगे डॉक्यूमेंट्स दिख जाएंगे, इमेज में आएंगे तो इमेजेस दिख जाएंगी, वीडियोज़ में आएंगे तो वीडियोज़ दिख जाएंगी, ऑडियोज़ आएंगे तो ऑडियोज़ दिख जाएंगी, एंड ऐप्स में जाएंगे तो सारी ऐप्स दिख जाएंगी जो कि डेटा मेरा कंज्यूम कर सकेंगे। और मेरे को जिसको डिलीट मारना है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद उसको यहाँ से अनइंस्टॉल डायरेक्ट कर सकता हूँ, जिससे मैं वहाँ के डेटा पूरा खाली हो जाएगा। आप देखेंगे थोड़ा सा डेटा खाली हो गया।
उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे एडवांस में, एडवांस के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एडवांस का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही एडवांस पे क्लिक जाएंगे तो वो आपको स्टोरेज वाले स्टोरेज वाले ऑप्शन पे ले जाएगा, तो वहाँ से पूरा आप इसको अरेंज कर सकते हैं। उसके तरफ बाहर की तरफ आएंगे, आपको यहाँ मिलेगा मेमोरी का। मेमोरी का मतलब ये है रैम। आपकी मोबाइल की रैम, रैम है फोर जी बी, लाइक मेरी मोबाइल की जो रैम है फोर जी बी है, तो इसमें से रैम का कॉन्फ़िगरेशन करेगा कि आपकी रैम कितनी क्या यूज़ हो रही है। आपको यहाँ दिख रहा होगा बैकग्राउंड में मेरा ये डेटा चल रहा है। अगर मैं इसको क्लीन कर दूंगा तो मेरी रैम वहाँ पर क्लियर हो जाएगी और रैम स्पीड मेरी मोबाइल की बढ़ जाएगी। तो मैं इसको नहीं करना चाहता हूँ तो उसको कर देता हूँ स्किप। नीचे की तरफ आएंगे, आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा। सिक्योरिटी में आपको मिलेगा अनसेफ सिक्योर नीडेड, मतलब अगर आपका मोबाइल सेफ नहीं है तो अनसेफ के ऊपर क्लिक आएगा। स्कैन अगर आपके मोबाइल को नीडेड होगी तो स्कैन नीड पे आएगा, या सिक्योर होगा तो सिक्योर। मेरा मोबाइल फुली सिक्योर्ड आ रहा है तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आपको लगता है इसको ज़रूरत करने का तो आपको स्कैन नाउ पे क्लिक करना है एंड then वो वहाँ पर स्कैन करना चालू हो जाएगा। उसके नीचे की तरफ आएंगे, आपको नीचे की तरफ मिल रहा है see awarded winning product that meet your security needed. ये गूगल की तरफ से या बोल सकते हैं samsung की तरफ से ये आपको ऑफर मिल रहा है। आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पर एक ऐप एंटीवायरस डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आपको और थोड़ा अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाएगा एंटीवायरस का, जो कि यहाँ पर लिंक आपको दिया हुआ है। जैसे ही आप डाउनलोड पर लिंक जाएंगे यहाँ पर आपको ये दिख जाएगी ऐप एम कैफ सिक्योरिटी की। आप उसको इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल पर ले जाएगा, जो कि मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ। ओपन करेंगे, परमिशन चाहे दे दीजिए, नहीं जाएंगे तो आप यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। स्किप कर देंगे तो ये फंक्शंस वर्क नहीं करेंगे। यहाँ पर आप उसको स्टेनर क्लियर, स्टोरेज क्लियर, जो जो वहाँ पर ऑप्शन मिल रहे थे यहाँ पर आपको ऐप में मिल जाएंगे, जो कि मेरे हिसाब से कोई कम की ज़रूरत नहीं है। आप बिना ऐप के भी वहाँ यूज़ कर सकते हैं। बिना ऐप के जो स्कैनर वाला ऑप्शन है वहाँ पर भी बेस्ट रहेगा। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे अल्ट्रा डेटा सेविंग का ऑप्शन मिल रहा है। इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, जो कि मैं आपको यहाँ आई बटन पर लिंक दे दूंगा, तो आप वो वीडियो भी ज़रूर देखें दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आएंगे ऊपर की तरफ, आपको थ्री डॉट्स में जाएंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर मिल रहा है ऐप इशू हिस्ट्री, मतलब ये ऐप जो है कि डेटा ज़्यादा खा रही है या फिर आपकी बैटरी ज़्यादा खा रही है, लिखा हुआ है यहाँ पर। Device care है detected three update may be causing issues including malware, app crash और हाई बैटरी यूजेस। ये आपको यहाँ दिख रहा है तीन ऐप्स के नाम। आप चाहें तो उसको वहाँ से इंडिकेटर डिलीट कर सकते हैं। ऐप क्रैश कब कब हुआ है सारी हिस्ट्री यहाँ पर आपको मिल जाएगी। उसके बाद आप नीचे थ्री डॉट्स में आएंगे, यहाँ पर आपको मिल रहा है हाइड आइकन का ऐप्स का स्क्रीन का ऑप्शन। हाइड आइकन मतलब क्या होता है, इसको मैं इसे हाइड हटा दूंगा। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर देखिएगा अब शो का आइकन्स ऑन ऐप स्क्रीन, जैसे ही मैं शो पे करूँगा तो ये मेरे बिल्कुल बाहर की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर ये ऑप्शन आ चुका है device care का। आप देख रहे हैं यहाँ पर होम स्क्रीन पे ऐप्स आ चुका है। आप चाहते हैं इसको हटाना तो यहाँ पर जाएंगे, इसको कर दीजिए हाइड आइकन का, तो ये यहाँ से पूरी तरह हट जाएगा। आप देखेंगे पूरी तरह से हट गया। तो मतलब अगर आप चाहते हैं शॉर्टकट्स बनाना तो शॉर्टकट्स बना सकते हैं। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे एडवांस में। एडवांस में आपको मिल रहा है नोटिफिकेशन चाहते हैं ऑफ करना चाहते हैं ऑफ कर सकते हैं। ऑटो ऑप्टिमाइजेशन, ऑटो मतलब वन से डे, ये जितने भी मेरे बैकग्राउंड में मैंने कर रखा है टाइम सेट को तीन बजे, मतलब रात में तीन बजे ऑटोमेटिकली मेरे मोबाइल की मेमोरी क्लीन कर देता है। ऑटो रिस्टार्ट का नया ऑप्शन आया, आप यहाँ पर ऑटो रिस्टार्ट पर जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे तो आप यहाँ टाइम डालेंगे तो उस टाइम को ये ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो जाएगा। और ये कंडीशन लिखी है, द स्क्रीन ऑफ होगी तब होगा, द फ़ोन बीइंग यूज नहीं, आप यूज़ नहीं कर रहे होंगे तो होगा, the battery is above thirty percent तब होगा, या सिम आपकी लॉक नहीं होगी तब होगा। इस कंडीशन पे ये यहाँ पर ऑटो स्टार्ट वर्क करेगा। तो आप चाहते हैं ऑटो रिस्टार्ट तो आप यहाँ वर्क कर सकते हैं। ऑप्टिमाइज ऑप्टिमाइज सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पर आपको रिड्यूस बैटरी का, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन ऑटोमेटिक ऐड हो गए, reduce brightness, screen time out, media value. मतलब ये पर्टिकुलर इस पर सेट होंगे। आप थर्टी सेकेंड से ज़्यादा की स्क्रीन शॉट स्क्रीन टाइम को नहीं बढ़ा सकते, मीडिया वॉल्यूम को फोर्टी सिक्स परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते और ब्राइटनेस थोड़ा ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। तो इससे बैटरी सेव होगी आपकी, ये इसलिए वर्क होता है। तो आप चाहते हो उसको हाइट हटा भी सकते हैं। और ऊपर की तरफ आएंगे, यहाँ कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन दिया है, तो जैसे ही आप कॉन्टैक्ट्स में करेंगे तो samsung की जो मेंबर वाली ऐप है उसमें ले जाएगा। आप चाहते हैं यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछना तो आप यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और नीचे की तरफ आएंगे अबाउट device care पे, तो मेरा device care का वर्जन 11.00.6.6 है। तो अगर आपको कुछ ऑप्शंस नहीं मिले तो सबसे पहले आप device care का ऑप्शन का अपडेट कर लेना गैलेक्सी स्टोर में जाके। तो थैंक यू दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फेसबुक पे फॉलो करना भी ना भूलें। तो थैंक यू दोस्तों।